बांग्लादेश में शनिवार को विपक्ष की रैली के बीच हिंसा फैल गई। इसके बाद विपक्षी दल बांग्लादेश नेशनल पार्टी यानी कि बीएनपी के कार्यकर्ताओं की पुलिस के साथ में झड़प हुई है, जिसमें एक पुलिस अधिकारी की मौत भी हो गई है। इस हिंसा में करीब 100 लोग घायल बताए जा रहे हैं। दरअसल बांग्लादेश में अगले साल जनवरी के महीने में चुनाव होने हैं। ऐसे में बीएनपी मांग कर रही है कि निष्पक्ष चुनाव के लिए प्रधानमंत्री शेख हसीना इस्तीफा दें और एक केयरटेकर सरकार का गठन हो। रिपोर्ट के अनुसार ये पिछले 45 महीनों का सबसे बड़ा प्रदर्शन माना जा रहा है। शनिवार को विपक्षी दलों के प्रदर्शन के दौरान जमकर उपद्रव हुआ। इस दौरान देश के चीफ जस्टिस ओबेदुल हसन के घर पर भी हमला हुआ है। सुरक्षा बलों की उपद्रवियों को काबू करने की कोशिश के दौरान ककरेल चौराहे, सुप्रीम कोर्ट क्षेत्र और मुख्य न्यायाधीश के आवास के सामने भी झड़पें हुई और जिसकी तस्वीरें आप हमारी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं।